नमस्कार आदाब, NewsClick में आपका स्वागत है। हाल ही में नए रिसर्च पेपर्स पब्लिश हुए हैं जिनमें और भी नई चीज़ें मालूम हुई है Indus Valley के लोगों के बारे में, और इस पे और चर्चा करने के लिए हमारे साथ आज मौजूद है प्रबीर पुरकायस्था। तो प्रबीर, ये जो रिसर्च करी गई, करी गई है डेविड राइक और उनकी टीम ने, उनमें इन लोगों ने एक स्केलेटन पे जांच करी थी जो एक औरत का, औरत की है और राखीगढ़ी में मिली थी, और उसमें उनके, उन्होंने ये पता चला कि जो उसका डीएनए है उसमें ये दिखा कि उसमें कोई जेनेटिक मटेरियल नहीं मिला Iran के किसानों का या स्टेप पेस्टोरलिस्ट का। और ये भी लिखा है कि इंडिया में खेती अलग से ही डेवलप हुई, कोई Iran के किसान नहीं आए थे यहाँ पे, कोई माइग्रेशन नहीं हुआ था उनका South Asia में। तो इस, इन फाइंडिंग्स के बारे में आप हमें और अच्छे से बता सकते हैं?
पहली बात तो देखना चाहिए स्केलेटन जो पाई गई है किस वक्त की है। तो ये करीब अट्ठाईस twenty eight hundred B C C B C to two thousand three hundred B C के बीच में इसका ये स्केलेटन उस वक्त का है, which about five thousand years back, पाँच हज़ार साल करीब पुरानी है। तो एक दूसरी बात जो है इस पर देखना है कि ये सिर्फ एक औरत की स्केलेटन है, तो मतलब और भी जो वहाँ पर बेरियल साइट्स में और जो स्केलेटन्स मिले उससे कोई डीएनए नहीं निकला, क्योंकि हिंदुस्तान की एक प्रॉब्लम जो रहा है कि काफ़ी गर्म देश है, तो इसीलिए डीएनए बहुत जल्दी डीके कर जाता, ख़राब हो जाता है, इसीलिए एंशिएंट डीएनए South Asia में मिलने में दिक्कत हुई है।
हम्म।
और यहाँ भी राखीगढ़ी में भी और भी सैंपल्स थे, पर कंप्लीट सैंपल एक ही जो है औरत की यहाँ पर मिली है। तो हम जो भी साबित करेंगे इस पे ये हम हमारा कम से कम आ, समझ होना चाहिए, सिर्फ एक स्केलेटन के आधार पे कर रहे हैं। कुछ कुछ मूल्यवान चीज़ें इस पे मिली है।
हम्म।
तो एक तो ये है कि इसकी और 11 स्केलेटन्स जो कि Indus Valley पेरीफेरी में, राइक की जो दूसरी पेपर है, नरसिम्हन और राइक की जो दूसरी पेपर है वो जो पहले आई है, उसमें था 11 ऐसे स्केलेटन्स थे जिससे लगा था कि ये शायद Indus Valley के लोग ही यहाँ पर आए हुए हैं और इनका काफ़ी संबंध लग रहा था Iran के जगह और किसी ग्रुप से है। तो वो पॉस्टुलेशन उस वक्त भी था कि ये एक्चुअली Harappan Civilisation से यहाँ पर लोग आए थे वहाँ पे और उनकी स्केलेटन है।
जी।
तो ये पुष्टि होता है कि ये एक्चुअली वही ग्रुप है। तो हमारे पास अगर उन 11 के गिने तो हमारे पास 12 इस तरह के सैंपल्स मिलते हैं जिससे हम South Asia की जो जेनेटिक मटेरियल है उसको, उससे हम कुछ निष्कर्ष पे पहुंच सकते हैं। तो पहले, काफ़ी पहले की जो रिसर्च रही है उस पर एक एंशियंट साउथ इंडियन और एंशियंट नॉर्थ इंडियन पॉपुलेशन की एक पॉस्चुलेशन था।
जी।
एक में Harappan Civilisation का प्रभाव था, बाद में स्टेप पॉपुलेशन का प्रभाव था, और दूसरा था कि South Asia में जो उसकी पुरानी आबादी जो है उसकी थी, जो कि लगा था कि जो हमारे पहले के पूर्वज है उनसे निकली हुई है। तो अब उस वक्त भी हमने जो पिछले राइक का जो पेपर जब आया था, हमने चर्चा किया था कि इससे साबित होता है एक हड़प्पन स्ट्रेटा है जो हिंदुस्तान में काफ़ी South Asia में तो व्यापी व्यापक रहा है, ईस्ट ईस्ट ईस्टर्न पार्ट को छोड़ के, जहाँ पर और भी इन्फ्लुएंसेस है। और ये जो पार्ट है इसके ऊपर एक स्टेप्स का सिग्नेचर मिलता है जो बाद की है, ये 1500 बीसी के बाद की है।
जी।
ये स्टेप राइट की पहले की पेपर आप देखें तो पॉस्चुलेशन ये है कि ये करीब हुआ है करीब 1500 बीसी से लेकर 500 बीसी तक स्टेप्स माइग्रेशंस हिंदुस्तान में हुए हैं, जिसकी सिग्नेचर मिलती है। इस पे जो नहीं मिल रहा है इससे साबित होता है कि स्टेप्स माइग्रेशन इसके बाद हुआ है। दूसरी महत्वपूर्ण चीज़, मैं इसको महत्वपूर्ण इसलिए मानूंगा कि एक सवाल था कि Iran से एग्रीकल्चरलिस्ट्स आए हैं या यहाँ पर Agriculture जो है अपने आप पनपा है। तो इससे साफ है कि एग्रीकल्चरल एक्सपेंशन जो यहाँ हुआ है, एक बड़ा एक्सपेंशन यहाँ पर Agriculture को यहाँ के लोग जो थे, जिसको हंटर गैदरर स्टेज से Agriculture में वो खुद गए, और Harappan Civilisation जो हम कहते हैं उनका ही रहा है। और इस पे ईरानी जो आपका फर्टाइल क्रेसेंट और Iran के जो लोग के साथ इनका कोई संबंध रहा, ये करीब बारह हज़ार साल पहले की है, इस वक्त की नहीं है। तो अगर इस पे कोई मिश्रण हुआ भी होगा, इसका मात्रा कम है लग रहा है, पर ये याद रखिएगा कि हमारे पास एक स्केलेटन राखीगढ़ी का हम रिकंस्ट्रक्ट कर पाए डीएनए, तो इसीलिए इस पर बहुत ज़्यादा हमें आ, क्या कहे कंक्लूजन्स नहीं ड्रॉ करना चाहिए। पर इस चीज़ को पुष्टि करता है कि मोहनजोदड़ो हड़प्पा और जहाँ पर पाकिस्तान में प्रोफेसर मुगल और उनकी उनकी टीम ने जो छानबीन की है, उन्होंने दिखाया है कि स्ट्राटा एक से एक के बाद स्ट्राटा बनते गए और शहर हड़प्पा शहर जो है उसका निर्माण हुआ। तो ये इससे एक, और मोहनजोदड़ो में भी यही हुआ है, तो इससे लगता है कि यहाँ की जो इतिहास है ये इस सब सिविलाइजेशन का इतिहास यहाँ की Agriculture से ही उत्पत्ति हुई है और उस पर Iran के साथ संबंध ज़रूर रहे होंगे, पर वो ट्रेड का संबंध था, न कि इसके कि एक ग्रुप यहाँ से आकर वहाँ सब उसका सभ्यता कायम की या वहाँ से यहाँ गए। तो दोनों तरफ से जो लगता है कि अगर आप दे, अब देखें तो लगता है कि फर्टाइल क्रेसेंट जो हम कहते हैं उसका Agriculture करीब एक ही वक्त पे हर जगह पे धीरे धीरे बनता है, अनातोलिया हो, जाग्रेस माउंटेन हो, तो लगता है कि Indus Valley भी उसी तरह उस वक्त अपना स्वकीय डेवलपमेंट कर रहा था Agriculture की, और उनकी ट्रेड के संबंध आदान प्रदान हो सकता है, पर खास माइग्रेशन की पिक्चर इस पर नहीं निकल के आ रही है।
और अभी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ था जिसमें इसी रिसर्च पेपर के ऊपर, जिसमें वसंत शिंदे जी जो एक ऑथर हैं इस पेपर के, डेक्कन इंस्टीट्यूट से है पुणे के, उन्होंने बोला कि कोई आर्यन इन्वेजन नहीं हुआ था, इस पे, ये पेपर ये प्रूव करता है। पर जैसा आपने अभी कहा कि स्टेप पास्टोरलिस्ट जो है वो बाद में आए थे, इस स्केलेटन के जो मिला है ये पुराना है, उस टाइम से पुराना है। तो अब शिंदे जी की बात का हम क्या माने, क्या ये सही है?
देखिए, शिंदे जी किस आधार पे कह रहे हैं वो तो हम बता ही नहीं सकते, क्योंकि ये कह रहे हैं कि 28 से 2300 बीसी, मतलब करीब साढ़े चार से पाँच हज़ार पहले की ये स्केलेटल डीएनए हमारे पास है। अगर वो भी एक स्केलेटन की, अगर ये सत्य है तो स्टेप्स की जो माइग्रेशन की बात हो रही है, स्टेप माइग्रेशन इसके करीब एक से डेढ़ हज़ार साल के पहले हुआ ही नहीं था, क्योंकि हम कह रहे हैं पंद्रह सौ साल बीसी की, मतलब यहाँ आपसे करीब साढ़े तीन हज़ार साल। तो साढ़े तीन हज़ार साल में क्या हुआ, वो पाँच हज़ार पुरानी स्केलेटन से शिंदे जी कैसे निकाल रही है, निकाल रहे, ये हमें समझ नहीं आ सकता, समझ में नहीं आ रहा है। तो ये वैज्ञानिक समझ से तो नहीं निकल सकता, काल्पनिक शक्ति उनके पास अगर है तो अलग बात है। तो हम तो विज्ञान के बात कह रहे हैं, कर रहे हैं और उनको हम वैज्ञानिक के रूप में देखते हैं, तो हमें पूछना पड़ेगा उनकी को ऑथर से, क्या उनका ये समझ जो उनकी अलग पेपर है, राइक की पेपर हमने पहले जिक्र किया, तो उस पेपर में जो निकला है उसको यह क्या शिंदे जी खंडन करना चाहते हैं, उसका आधार क्या है? तो ये तो एक मुझे लगता है सरस्वती नदी की और यहाँ पर आर्यन इन्वेशन नहीं हुआ, ये सब जो है ये तो एक हिसाब से एक आइडियोलॉजी के पार्ट है जिसके तहत ये कहना चाहते हैं हर चीज़ हिंदुस्तान में आर्या Aryans ने किया है, हम यहाँ से बाहर गए हैं। आउट ऑफ इंडिया का उस तरह से कोई सिग्नेचर नहीं मिलता है। हड़प्पा के लोग जो गए थे वो Indus Valley की पेरीफेरी में है, उसकी बगल में है, उनका भी कोई सिग्नेचर Iran जाग्रोस माउंटेन्स में, एनाटोलिया में नहीं मिलता है।
जी। जी। जी।
तो ये लिमिटेड माइग्रेशन की ज़माना है, ये लगता है उससे देख के। तो यहाँ से स्टेप माइग्रेशन के दूर की बात और कहीं की माइग्रेशन की कोई उस तरह से कोई चीज़ स्थापित नहीं होता। शिंदे जी ये भी कह रहे हैं, मैंने जो सुना कि उनके प्रेस कॉन्फ्रेंस में सुना कि उन्होंने ये भी कहा कि इससे साबित होता है कि हम जो है बाहर गए हैं। तो ये तो ऐसी है कि हमारे जैसे अगर कहे मोहनजोदड़ो हड़प्पा में हमारे हमारे यहाँ पर कोई गाड़ी नहीं मिला, इसका मतलब हम हवाई जहाज़ से ट्रैवल करते थे, उस तरह की बात होती है।
जी।
तो मैं समझता हूँ कि हम अगर वैज्ञानिक पेपर के विश्लेषण करें तो वैज्ञानिक आधार पे करना चाहिए, काल्पनिक आधार पे नहीं। और इस पे जो अहम बात यह है कि इतनी पुरानी डीएनए को इन्होंने एक्चुअली रिकंस्ट्रक्ट किया, एक बहुत बड़ी आ, क्या कह सकते हैं, एक माइलस्टोन है जेनेटिक आर्कियोजेनेटिक हिस्ट्री में कि इतना पुराना डैमेज डीएनए उसको उन्होंने सैंपल करके उसको एनालाइज किया, कहा कि हम सौ बार इसको एनालिसिस करना पड़ा, जिसके बाद इस निष्कर्ष पे पहुँचे कि ये जो है एक ट्रू रिप्रेजेंटेशन उस वक्त की डीएनए की है।
जी। हम्म।
इनके पास और बहुत सारे सैंपल्स थे, उससे उन्होंने कुछ उस तरह का जेनेटिक सिग्नेचर नहीं निकाल पाए। तो मुझे लगता है कि हमें सराहना चाहिए इस टीम को, उन्होंने एक बहुत डिफ़िकल्ट काम उन्होंने किया है।
हम्म।
और राइख ने जो कहा है किसी इंटरव्यू में कि ये उनके लिए एक सैंपल से एक इंडिविजुअल के डीएनए पे इतना काम और किसी सैंपल पे उन्होंने नहीं किया जो इस डीएनए के सैंपल पे किया है।
हम्म।
मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा माइलस्टोन है और मैं हम लोगों को इंतज़ार करना चाहिए और भी इस तरह के सैंपल्स कब कैसे हिंदुस्तान में निकले, उससे हम और भी पुष्टि कर पाएंगे। यहाँ पर वाकई किया हुआ था। जब जब आप सवाल कर रहे कर कर रहे थे, अब देखिए स्टेप सिग्नेचर तो नॉर्थ इंडिया में है, ठीक है, उसमें मिल रहा है, इसमें नहीं है।
जी। हम्म।
तो आया कहाँ से ये सवाल तो शिंदे जी को बताना पड़ेगा कि अगर यहाँ पर ये स्टेप्स पॉपुलेशन कभी आए ही नहीं था, आया ही नहीं था, तो उसका सिग्नेचर यमनिया कल्चर से लेकर सेंट्रल एशिया से लेकर आपका यूरोप से लेकर हिंदुस्तान में मिलता है।
हम्म।
तो आया कहाँ से, हर जगह पे कहाँ से गया?
हम्म।
हिंदुस्तान में अगर रहा नहीं तो जा भी नहीं सकता। तो मैं समझता हूँ कि इस तरह के जो तर्क वो देना चाहते हैं वो एक्चुअली तर्क नहीं है, बल्कि एक एक हिसाब से आइडियोलॉजी के वो प्रकाश कर रहे हैं। तो ठीक है, आज की सरकार है, उसके लिए आप ऐसी चीज़ कहेंगे शायद आपको और भी कुछ पद मिल जाएगा, हो सकता है यही वो कर रहे हैं।
तो शुक्रिया प्रबीर आज हमारे साथ ये बात करने के लिए। आज के लिए इतना ही, देखते रहिए NewsClick.